नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्रतियोगिता दर्पण की जो हिंदी मासिक आती है, उस हिंदी मासिक का जो सितंबर 2019 का जो अंक आया है, उस अंक का संपूर्ण सार हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आरपीएससी की तैयारी कर रहे हो, एमपीएससी की तैयारी कर रहे हो, या किसी भी first grade second grade teacher के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए यह प्रतियोगिता दर्पण का जो हिंदी मासिक आता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और इससे बहुत से क्वेश्चन कंपटीशन में पूछे भी जाते हैं। तो हम दोस्तों हर माह का डालते रहते हैं। पिछले माह का आपने नहीं देखा तो हमने उसका सितंबर से पहले जो अगस्त माह आया था, अगस्त माह का हमने डाल रखा है। अभी सितंबर 2019 की जो पत्रिका आई है उस पत्रिका का संपूर्ण सार विद Explanation हम आपके साथ इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। तो हम आगे इसका एक क्वेश्चन सीरीज भी लेकर आएंगे, यानी जो इस सितंबर माह की जो पेपर है इसका जो प्रतियोगिता दर्पण का क्वेश्चन बैंक भी हम लेकर आएंगे, तो वो वीडियो भी आप जरूर देखना। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के बारे में हम चर्चा करेंगे, व्याख्या सहित अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के बारे में इस वीडियो में शुरुआत करने जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2019 में के बारे में देखते हैं। तो ये जारी करने का दिनांक क्या है इसका? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है ये दोस्तों जुलाई 2019 में जारी की गई। इसमें कितने देश शामिल किए जाते हैं? तो इसमें दोस्तों एक सौ निन्यानवे देशों के पासपोर्टों को शामिल किया जाता है। तो पहले स्थान पर दोस्तों कौन सा रहा है? तो पहले स्थान पर जापान और सिंगापुर संयुक्त रूप से रहे हैं, जिनका स्कोर एक सौ नवासी रहा है। भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो भारत का दोस्तों छियासीवां स्थान रहा है। तो भारत का जो स्कोर है वह अट्ठावनवां स्कोर रहा है। नेक्स्ट है जापान व सिंगापुर के पासपोर्ट धारक एक सौ नवासी देशों में वीजा फ्री एंट्री कर सकते हैं, यानी एक सौ नवासी देशों में सिंगापुर और जापान के लोगों को जाने के लिए किसी प्रकार के वीजा के लिए अप्लाई नहीं करना पड़ता है, बल्कि वो बिना वीजा के डायरेक्ट पासपोर्ट से एक सौ नवासी देशों में जा सकते हैं। जबकि भारत का जो स्थान है वह केवल अट्ठावन स्कोर है, यानी अट्ठावन देशों में ही वह जा सकते हैं। इसके साथ भारत छियासीवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट है भारत के पासपोर्ट धारक अट्ठावन देशों में वीजा फ्री एंट्री कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको अभी बताया कि अट्ठावन देशों में वीजा फ्री एंट्री कर सकते हैं। दोस्तों आपने अभी तक हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पर जाकर हमारे व्हाट्सएप एवं टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं, जिससे बहुत सी जानकारी आपको वहां पर भी मिल जाएंगी। तो अब है भारत को नाटो देश जैसा दर्जा देने संबंधी विधायी प्रावधान अमेरिकी सीनेट में पारित किया गया है। तो ये दोस्तों पारित किया गया है, तो इसके बारे में जानते हैं, इस विधेयक क्या है इसके बारे में।
तो विधायी प्रावधान पारित करने का जो दिनांक है वह पूछ ली जाए तो ये 1 जुलाई 2019 को अमेरिकी जो सीनेट है, संसद है, वहां पर पारित किया गया है। विधेयक के कानून बन जाने के बाद रक्षा संबंधी मामलों में अमेरिका भारत के साथ नाटो को अपने सहयोगी देशों इजराइल व दक्षिण कोरिया के तर्ज पर समझौता कर सकेगा। दोस्तों नाटो की फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछी जाती है। तो नाटो की जो फुल फॉर्म है वह दोस्तों है नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन। तो ये है नाटो की फुल फॉर्म, आप इसको नोट कर लेना। नेक्स्ट है डोनाल्ड ट्रंप की किम जोंग उनके साथ जो वार्ता हुई है हाल ही में, उस वार्ता के बारे में चर्चा करते हैं। तो अमेरिका के दोस्तों जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम क्या है? डोनाल्ड ट्रंप है। तो उत्तरी कोरिया के जो शासक हैं वह किम जोंग उन उत्तरी कोरिया के शासक हैं। वार्ता का दोस्तों स्थान कहाँ है? तो ये असैन्य कर क्षेत्र वार्ता का स्थान रहा है। और उत्तर कोरिया व दक्षिण कोरिया के 1950 से तिरपन के युद्ध के बाद दोनों देशों को विभाजित करने वाले कंक्रीट के बने असैन्य कर क्षेत्र में दोनों ने वार्ता की है। दोस्तों दोनों के मध्य यह तीसरी वार्ता है। नेक्स्ट देखते हैं कि पहली वार्ता जो हुई थी वह 2018 में सिंगापुर में हुई थी और दूसरी फरवरी 2019 में हनोई वियतनाम में हुई थी। नेक्स्ट है रूस ने ब्रह्मांड का नक्शा बनाने के लिए टेलीस्कोप लॉन्च किया है। तो ये टेलीस्कोप किस देश ने लॉन्च किया है? तो रूस ने लॉन्च किया है। तो इस टेलीस्कोप के बारे में जानते हैं। दोस्तों रूस की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसका क्या नाम है? तो पूछ लिया जाए तो आपको बताना है रोसकोसमोस, ये रूस की अंतरिक्ष एजेंसी है। लॉन्च करने का दिनांक क्या है? तो इसको लॉन्च करने का जो दिनांक है वह 13 जुलाई 2019 को इसे लॉन्च किया गया है। इसका स्थान कहाँ है दोस्तों? तो इसका स्थान जो है वह कजाकिस्तान के बाइकोनूर से इसको लॉन्च किया गया है। तो इस टेलीस्कोप का दोस्तों नाम क्या है? तो इस टेलीस्कोप का नाम स्पेक्टर आरजी है। इस टेलीस्कोप का नाम है। यह दोस्तों आगामी छह माह में पूरे आसमान का संरक्षण करेगा। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य ब्रह्मांड के रहस्यमय तत्व है जैसे डार्क मैटर और डार्क एनर्जी की जांच करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट देखते हैं, ईरान ने यूरेनियम संवर्धन की सीमा तोड़ दी है। तो इसके बारे में देखते हैं। तो ईरान ने दोस्तों 2015 में हुई परमाणु समझौते को तोड़ दिया है। इसके तहत तय सीमा से अधिक यूरेनियम संवर्धन यानी 4.5% के स्तर से अधिक तक पहुंच गया है। वहीं दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की निगरानी संस्था अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने इसकी पुष्टि भी कर दी है। अब बात करें दोस्तों तो 2015 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा के स्थायी सदस्यों का समझौता हुआ जिसमें यूरेनियम संवर्धन की सीमा 3.67% निर्धारित की गई थी। अगली जानकारी देखते हैं। यह है दोस्तों पेरिस में जलवायु आपातकाल घोषित कर दिया गया है। तो ये जलवायु आपातकाल क्या है तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो जलवायु परिवर्तन के दोस्तों संकट से निपटने के तहत फ्रांस की जो राजधानी है पेरिस, तो पेरिस किस देश की राजधानी है ये पूछ लिया जाए तो पेरिस है फ्रांस की राजधानी। तो पेरिस में जलवायु आपातकाल लगाए जाने की घोषणा 9 जुलाई 2019 को की गई थी। दोस्तों पेरिस की वह स्थान है जहां पर 2015 में जलवायु परिवर्तन पर शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। दोस्तों ऐसा करने वाला ब्रिटेन विश्व का पहला और आयरलैंड दूसरा देश है जिन्होंने 2019 में आपातकाल लागू किया था। तो ये दोस्तों ब्रिटेन पहला देश और आयरलैंड दूसरा देश है। अभी पेरिस में यह जलवायु आपातकाल लागू कर दिया गया है। अगली जानकारी देखते हैं, यह इंपॉर्टेंट है। जापान के स्पेस प्रोब ने दूरस्थ उल्कापिंड के नमूने एकत्रित किए हैं। तो जापान के जो स्पेस, स्पेस प्रोब है उसने दूरस्थ उल्कापिंड के नमूने एकत्रित किए हैं, इसके बारे में जानते हैं। तो इस एजेंसी का क्या नाम है? तो एजेंसी का नाम पूछ लिया जाए तो दोस्तों जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी इसका नाम है। स्पेस प्रोब का क्या नाम है? तो इस स्पेस प्रोब का जो नाम है वह है हायाबुसा 2। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी से 244 किलोमीटर दूर स्थित उल्कापिंड रयुगु की भीतरी सतह के नमूने एकत्रित किए हैं। दोस्तों यह स्पेस प्रोब हायाबुसा 2 2020 तक उल्कापिंड रयुगु के नमूने लेकर पृथ्वी पर लौटे आएगा। तो ये जापान के बारे में दोस्तों जो विशेष जानकारी थी वह है। नेक्स्ट देखते हैं, अमेरिका ने बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को वैश्विक आतंकवादी संगठन घोषित किया है। तो ये बलूचिस्तान जो लिबरेशन आर्मी है इसको वैश्विक आतंकवादी संगठित घोषित कर दिया है। तो बलूचिस्तान कहाँ पर पड़ता है? तो ये दोस्तों पाकिस्तान का हिस्सा है जो पाकिस्तान से अलग होने के अलग देश बनाने की मांगे कर रहा है। दोस्तों पाकिस्तान सरकार के विरुद्ध संघर्ष कर रहे अलगाववादी संगठन बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को अमेरिका ने वैश्विक आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया है। इसी के साथ दोस्तों जो हिजबुल्लाह ऑपरेटिव हुसैन अली हजीमा को विशेष रूप से नामित वैश्विक आतंकवादी घोषित किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन में हमने महत्वपूर्ण जो सार था वह सितंबर 2019 का जो अंक था प्रतियोगिता दर्पण का उसका देख लिया। अब चर्चा करते हैं दोस्तों सितंबर का जो अंक है उसका राष्ट्रीय परिदृश्य व्याख्या सहित हम चर्चा करते हैं। तो राष्ट्रीय परिदृश्य में देखें तो इसरो द्वारा दोस्तों चंद्रयान 2 जो लॉन्च किया गया उसका सफल परीक्षण किया गया है, तो उसके बारे में देखते हैं। तो लॉन्च करने की वाली एजेंसी का क्या नाम है? तो इसका नाम है दोस्तों इसरो। तो इसरो ने कौन सा यान लॉन्च किया है? चंद्रयान 2। कब लॉन्च किया है? तो ये दोस्तों पहले 15 जुलाई को होने वाला था, लेकिन बाद में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आने के कारण इसको डेट को आगे बढ़ा दिया गया और ये 22 जुलाई 2019 को दो बजकर तैंतालीस मिनट पर इसको लॉन्च किया गया। दो तैंतालीस पी एम पर इसको लॉन्च किया गया। कहाँ से किया गया? तो ये दोस्तों श्री हरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया गया। रॉकेट का नाम क्या है? जिस रॉकेट से चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया उस रॉकेट का दोस्तों नाम पूछ लिया जाए तो नाम होगा G S L V M K three M one. इसका वजन कितना है दोस्तों? तो इसका वजन तीन हजार आठ सौ बहत्तर किलोग्राम। चंद्रयान फर्स्ट का वजन था 1380 किलो और चंद्रयान 2 का जो वजन है वह दोस्तों अड़तीस सौ बहत्तर किलोग्राम इसका वजन है। नेक्स्ट देखते हैं, इस यान के जो प्रमुख हिस्से हैं, तीन हिस्से प्रमुख हिस्से हैं। एक का नाम ऑर्बिटर है, दूसरे का नाम लैंडर है जिसे विक्रम का नाम भी है, और तीसरा रोवर या प्रज्ञान। ये तीन हिस्से इस चंद्रयान टू के हैं। चंद्रयान वन में दोस्तों सिर्फ एक ऑर्बिटर था, जबकि चंद्रयान टू में अपना लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतारेगा। नेक्स्ट है, ऑर्बिटर चांद का नक्शा तैयार करेगा एवं लैंडर एवं रोवर चांद की सतह पर उतरकर कार्य करेंगे। अगली जानकारी है कि चंद्रयान टू मिशन के चंद्रमा की सतह पर उतरने के साथ भारत पूर्व सोवियत संघ, अमेरिका, चीन के बाद चंद्रमा की धरती पर उतरने वाला विश्व का चौथा देश बन जाएगा। चौथा देश कौन सा हो गया? भारत हो गया। तो पहला कौन सा है? सोवियत संघ, रूस, उसके बाद में अमेरिका, उसके बाद में चीन, उसके बाद में भारत। नेक्स्ट जानकारी देखते हैं, चंद्रयान टू का मुख्य उद्देश्य चंद्रमा की सतह का नक्शा तैयार करना है तथा और खनिजों का पता लगाना है तथा पानी की उपस्थिति का पता लगाना भी इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट जानकारी देखते हैं दोस्तों, कर्नाटक राज्य में कांग्रेस जेडीएस की जो कुमार स्वामी की सरकार थी वह सरकार गिर गई है और येदियुरप्पा जो बीजेपी पार्टी से थे, भारतीय जनता पार्टी से थे, वह चौथी बार कर्नाटक के मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो वर्तमान मुख्यमंत्री दोस्तों कौन हो गए? तो बी एस येदियुरप्पा जो भाजपा के हैं वह कर्नाटका के वर्तमान मुख्यमंत्री हो गए। पूर्व मुख्यमंत्री कौन हो गए? तो एच डी कुमार स्वामी जो जेडीएस पार्टी से एच डी देवगौड़ा के जो पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं उनके पुत्र हैं एच डी कुमार स्वामी, वह पूर्व मुख्यमंत्री हो गए, उनकी सरकार गिर गई है। राज्यपाल कौन है? तो वजुभाई वाला है, ये राज, राज्यपाल हैं कहाँ के? कर्नाटका के। मुख्यमंत्री पद की शपथ कब दिलवाई गई? तो ये छब्बीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को बी एस येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद की शपथ राज्यपाल के द्वारा दिलवाई गई। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री द्वारा बाघों की संख्या के आंकड़े जारी किए गए हैं। तो इस बाघों की संख्या के आंकड़े के बारे में देखें तो दोस्तों जारी करने के दिनांक कब है? तो ये उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को आंकड़े जारी किए गए। भारत में बाघों की संख्या कितनी है? तो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है। यह भारत में बाघों की संख्या है। दो हज़ार चौदह में बाघों की संख्या कितनी थी? तो ये दोस्तों बाईस सौ छब्बीस है, दो हज़ार चौदह में थी और अभी उनतीस सौ सड़सठ हो गई है। तो वृद्धि कितनी हुई है? तो सात सौ इकतालीस यानी तैंतीस प्रतिशत बाघों की संख्या में वृद्धि हुई है। सर्वाधिक बाघों की संख्या दोस्तों मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस बाघ हैं, वहीं कर्नाटका दूसरे और उत्तराखंड तीसरे स्थान पर रहा है। वहीं दोस्तों बात करें उनतीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है, तो इसी दिन बाघों के जो आंकड़े हैं वह जारी किए गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व के सबसे पसंदीदा भारतीय बन गए हैं। तो ये रिपोर्ट दोस्तों आई है, इस रिपोर्ट के अनुसार नरेंद्र मोदी विश्व में सबसे पसंदीदा जो इंडियन है वह नरेंद्र मोदी बन गए हैं। तो इनके बारे में देखते हैं।
ब्रिटेन की इंटरनेट मार्केट रिसर्च और डेटा एनालिस्ट फर्म यूगाव ने यह सूची जारी की है। तो पूछ लिया जाए कि यह सूची किसने जारी की है, तो ब्रिटेन की इंटरनेट मार्केट रिसर्च कंपनी है, डेटा एनालिस्ट फर्म है यूगाव की, उसने जारी की है। इस सूची में दोस्तों नरेंद्र मोदी को विश्व का सबसे प्रशंसनीय भारतीय चुना है। वहीं दोस्तों वर्ल्ड्स मोस्ट एडमिरेटेड इंडियन के रूप में चुना गया है। इस सूची में बिल गेट्स को विश्व के सबसे सबसे पसंदीदा व्यक्ति के रूप में चुना गया है। तो बिल गेट्स हैं वह विश्व के सबसे फेवरेट मैंने चुने गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 हाल ही में जारी किया गया है। तो उस वैश्विक नवाचार सूचकांक के बारे में चर्चा करते हैं। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक में ये दोस्तों किस लिए लॉन्च किया है, तो ये भारत सरकार ने लॉन्च किया है। इसका संस्करण कौन सा है, तो ये इसका बारहवां संस्करण लॉन्च किया गया है। इसका शीर्ष स्थान पर कौन देश रहा है, तो इसी स्थान पर दोस्तों स्विट्जरलैंड है, ये पहले स्थान पर रहा है। इसमें भारत का जो स्थान रहा है वह दोस्तों बावनवां स्थान रहा है, यानी दो हज़ार अट्ठावन में सत्तावनवां स्थान था, अठारह में अभी ये बावनवें स्थान पर आ गया है। दोस्तों उल्लेखनीय है कि जी आई आई रैंकिंग का प्रकाशन प्रतिवर्ष कॉर्नेल यूनिवर्सिटी इंसीड व संयुक्त राष्ट्र के विश्व बौद्धिक संपदा संगठन विपो के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, देश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना अरुणाचल प्रदेश में लॉन्च की गई है। तो देश की सबसे बड़ी जो जल विद्युत परियोजना है उसका क्या नाम है, तो उस परियोजना का नाम है दोस्तों दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना, ये उस परियोजना का नाम है। तो इसकी स्वीकृति की दिनांक कब है, तो ये 17 जुलाई 2019 को इसे स्वीकृत किया गया है। कौन से स्थान पर, तो अरुणाचल प्रदेश के जो लोअर दिबांग घाटी जिले में दिबांग नदी है, उस दिबांग नदी पर दिबांग बहुउद्देशीय परियोजना की शुरुआत 17 जुलाई 2019 को की गई है। वहीं दोस्तों बात करें तो परियोजना के अंतर्गत 278 मीटर ऊंचा बांध बनाया जाएगा, जो कार्य पूरा होने पर देश का सबसे ऊंचा बांध हो जाएगा। तो 278 मीटर ऊंचा जो बांध है वह सबसे ऊंचा बांध हो जाएगा। अगली जानकारी देखते हैं। तो ये दोस्तों फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले जो सेलिब्रिटीज हैं उनका क्या नाम है, ये सूचना दोस्तों जारी कौन करता है, तो ये अमेरिकी पत्रिका फोर्ब्स, उसके द्वारा ये सूचना जारी की जाती है। सूची का नाम क्या है, तो the world's highest paid celebrity. तो विश्व के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले जो सेलिब्रिटी हैं वह कौन है, तो सूची में जो पहला स्थान रहा है वह टेलर स्विफ्ट का रहा है, जो एक सौ पिचासी मिलियन डॉलर इनकी इनकम है। सूची में शामिल भारतीय का नाम दोस्तों अक्षय कुमार है, जिनकी पैंसठ मिलियन डॉलर इसकी इनकम रही है। अगली जानकारी देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय अब हिंदी सहित छह भाषाओं में होंगे। तो ये दोस्तों फैसला लिया गया है, यानी जो सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय या ऑर्डर होगा वह हिंदी सहित छह भाषाओं में सुनाया जाएगा। तो इसके बारे में कौन कौन सी भाषा है उनके बारे में देखते हैं। तो पहले दोस्तों सिर्फ अंग्रेजी भाषा में इसका निर्णय उपलब्ध था, अब हिंदी सहित असमी, मराठी, कन्नड़, तेलुगु और उड़िया भाषा में निर्णय ऑनलाइन उपलब्ध रहेंगे। दोस्तों ये प्रक्रिया 18 जुलाई 2019 से शुरू हो गई है, तो आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट जो जानकारी है वह मुस्लिम महिला यानी विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक 2019 सहित कई बिल है जो संसद में पारित हो गए हैं, तो उनके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों संसद में दोनों सदनों में महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक 2019 पारित किया गया है। वहीं तीन तलाक, तलाक के बिदअत को अपराध की श्रेणी में रखने वाला विधेयक पारित किया गया है। दोस्तों उल्लेखनीय है कि तीन तलाक अधिनियम या संबंधित यह विधेयक इससे पहले दो बार दिसंबर 17 में और दिसंबर 18 में लोकसभा में पारित हो गया था, लेकिन ऊपरी सदन राज्यसभा में इसे मंजूरी नहीं मिल पाई थी, तो अभी इसको मंजूरी मिल गई है। और आधार व अन्य विधियां संशोधन विधेयक 2019 भी पारित हो गया है। इसी के साथ ही आरटीआई संशोधन विधेयक 2019 पारित हो गया है और जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2019 भी पारित हो गया है। मानवाधिकार संरक्षण संशोधन विधेयक 2019 पारित हो गया है। पोक्सो एक्ट संशोधन विधेयक 2019 पारित हो गया है। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण संशोधन बिल 2019 भी पारित हो गया है। अब चर्चा करते हैं दोस्तों आर्थिक परिदृश्य के बारे में। तो आर्थिक परिदृश्य की जो व्याख्या सहित हम इस वीडियो में चर्चा करते हैं। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में एवं टेलीग्राम ग्रुपों में इसे शेयर कर दें। तो नीचे लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। तो अब देखते हैं केंद्रीय बजट दो हज़ार उन्नीस बीस जो, जो बजट आया है उस बजट के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करते हैं दोस्तों। तो जो बजट आया है, बजट कब आया है? तो ये पाँच जुलाई दो हज़ार उन्नीस को आया है। तो वित्त मंत्री कौन है जिन्होंने बजट पेश किया? तो निर्मला सीतारमण है जिन्होंने यह बजट पेश किया है। तो इस बजट के बारे में जो विशेष बातें क्या रही वह देखते हैं। तो अंतरिम बजट दोस्तों फरवरी 2019 में तत्कालीन वित्त मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। उस समय जो वित्त मंत्री अरुण जेटली थे, लेकिन उनका स्वास्थ्य खराब होने के कारण वो अमेरिका में इलाज करवाए थे। उस समय के जो तत्कालीन वित्त मंत्री पीयूष गोयल है उन्होंने बजट पेश किया था। दोस्तों देश की पहला जो पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री है उनका नाम श्रीमती निर्मला सीतारमण है। इससे पहले जो महिला वित्त मंत्री रह चुकी है वो प्रधानमंत्री के साथ पद पर रहते हुए इंदिरा गांधी ने यह जो विभाग है वह संभाला था। तो अभी स्वतंत्र रूप से यानी पूर्णकालिक जो वित्त मंत्री रही है वह निर्मला सीतारमण है। बात करें बजट दो हज़ार उन्नीस बीस में सर्वाधिक पैसा किस मद में खर्च किया गया है, तो ये रक्षा क्षेत्र में सर्वाधिक पैसा खर्च किया गया है। कितना? तीन लाख एक हजार छह सौ चौरानवे करोड़ रुपया खर्च किया गया है।
तो ये बजट के बारे में दोस्तों पूरा बजट का सार आपको दिखाई दे रहा है। इसके बारे में हम डिटेल से ज़्यादा चर्चा करने की जरूरत नहीं है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और स्क्रीनशॉट लेकर इसको आप आराम से देख सकते हैं, आराम से देख सकते हैं कि पेंशन में, रक्षा में, प्रमुख सब्सिडी में, कृषि में, शिक्षा में कितना खर्च किया गया है। तो शिक्षा में दोस्तों चौरानवे हज़ार आठ सौ चौवन जो करोड़ रुपए है वह खर्च किया गया है। वहीं बात करें दोस्तों कृषि की, तो कृषि में एक लाख इक्यावन हज़ार पाँच सौ अठारह करोड़ रुपए खर्च किया गया है। इस प्रकार इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको आराम से देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आर्थिक समीक्षा 2018-19 की आर्थिक समीक्षा के बारे में देखें तो इसके प्रस्तुत करने का जो दिनांक है यह 4 जुलाई 2019 को इसको प्रस्तुत किया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो मुद्रास्फीति 2018-19 में 3.4% रही। वहीं 2017-18 की बात करें तो 3.6% थी। वहीं 2016-17 में दोस्तों ये 4.5% थी। विकास दर की बात करें दोस्तों तो विकास दर 2019-20 में 7% रहने का अनुमान है। वहीं राजकोषीय घाटा जीडीपी का 3.4% रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों अगली जानकारी की। तो अगली जो जानकारी है वह है खरीफ फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि। तो खरीफ की जो फसल है उनके न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि की गई है, तो उसके बारे में देखते हैं दोस्तों। तो प्रधानमंत्री की जो अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने 3 जुलाई को एमएसपी में वृद्धि को मंजूरी दे दी है। तो ये एमएसपी की जो रेट है बाजरा, रागी, मक्का, तूर, मूंग, उड़द, मूंगफली, गेहूं, ज्वार, धान सबके बारे में हमें लिस्ट दी गई है। तो एमएसपी दी गई है आपको दोस्तों 18-19 की, 19-20 की संपूर्ण दी गई है। कितनी वृद्धि की गई है वह भी आप इसमें देख सकते हैं आराम से। नेक्स्ट जो जानकारी है वह है दोस्तों कनॉट पैलेस विश्व का नौवां सबसे महंगा कार्यस्थल हो गया है। तो इसके बारे में देखते हैं इस रिपोर्ट का क्या नाम है। तो एक रिपोर्ट आई है global prime office occupancy cost survey. इसके अनुसार कनॉट पैलेस जो विश्व का नौवां सबसे महंगा कार्यस्थल हो गया है, जारी करने का दिनांक का जारी करने वाली संस्था कौन सी है? तो ये CBRE के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। सबसे महंगा कार्यस्थल जो रहा है वह दोस्तों Hong Kong sanitary business district सबसे महंगा कार्य पैलेस रहा है। भारत में कनॉट पैलेस रहा है और विश्व में नौवें स्थान पर रहा है। भारत का कनॉट पैलेस दिल्ली स्थित नौवां स्थान है इसका रहा है। तो ये दोस्तों हमने चर्चा कर ली। इसके बाद में चर्चा करते हैं पुरस्कार एवं सम्मान के बारे में। तो पिछले महीने में जितने भी पुरस्कार एवं सम्मान मिले हैं उनके बारे में हम व्याख्या सहित चर्चा शुरू करते हैं। तो चर्चा शुरू करते हैं। तो बताएं दोस्तों आपको गांधी मंडेला शांति पुरस्कार जो दिया गया है वह किसे दिया गया है, तो इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो गांधी मंडेला जो शांति पुरस्कार है वह दिनांक दोस्तों 11 जुलाई 2019 को दिया गया। पुरस्कारों की श्रेणी कितनी है? 3 श्रेणियों में पुरस्कार दिया गया। पहला जो है वह सामाजिक प्रभाव के लिए किसे दिया गया है? डॉक्टर अच्युता सामंता को यह पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों संस्थापक के संस्थापक के आई I T और Kalinga institute of social sciences में यह है डॉक्टर अच्युता सामंता है, जिन्हें सामाजिक प्रभाव के लिए दिया गया है। पर्यावरण की बात करें तो महेंद्र मोदी को पर्यावरण के लिए यह पुरस्कार दिया गया है, जो वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी और उत्तर प्रदेश के डीजीपी भी है। बात करें युवा सामाजिक परिवर्तन के लिए तो सबाना, स्नेहा और सुमन को तीनों को संयुक्त रूप से युवा सामाजिक परिवर्तन के लिए यह पुरस्कार गांधी मंडेला शांति पुरस्कार दिया गया है, जो हापुड़ जिले में एक्शन इंडिया की संस्था के सदस्य है। नेक्स्ट बात करें तो ये दोस्तों अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ का पुरस्कार 2018-19 दिया गया है। इसकी घोषणा कब की गई थी, किसे दिया गया है? इसकी घोषणा दोस्तों 9 जुलाई 2019 को नई दिल्ली में की गई या दिल्ली में की गई। तो वर्ष के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर रहे हैं तो उनका नाम दोस्तों पुरुष श्रेणी में रहा है सुनील छेत्री, आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। वही महिला श्रेणी में दोस्तों आशा लता देवी जो मणिपुर की हैं वह रही हैं। बात करें वर्ष के सर्वश्रेष्ठ उदीयमान खिलाड़ी के रूप में देखें तो अब्दुल सहल हैं जो केरल के हैं। तो वर्ल्ड के वर्ष इस वर्ष के सर्वश्रेष्ठ उदीयमान खिलाड़ी हैं वह अब्दुल सहल हैं। तो महिला में देखें तो डेंगमई ग्रेस जो मणिपुर की हैं वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करें दोस्तों सुनील छेत्री ने यह किताब कौन सी बार जीता है, तो ये छठी बार ये किताब जीता है। अगली बात करें पाटा स्वर्ण पुरस्कार, तो ये पाटा स्वर्ण पुरस्कार क्या है इसके बारे में देखते हैं। तो भारत के दोस्तों अतुल्य भारत अभियान फाइंड द इनक्रेडिबल यू को पाटा स्वर्ण पुरस्कार दिया गया है। इसमें दोस्तों अठहत्तर संगठनों एक सौ सत्तानवे आवेदनों में अतुल्य भारत अभियान को पाटा गोल्ड अवार्ड 2019 प्रदान किया गया है। अब अगला पुरस्कार के बारे में चर्चा करते हैं जो है दोस्तों गली बॉय फिल्म को सर्वश्रेष्ठ एशियाई फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। तो गली बॉय फिल्म जो रणवीर सिंह की आई थी तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। इसके निर्माता कौन थे, तो जोया अख्तर थी, अभिनेता रणवीर सिंह, अभिनेत्री आलिया भट्ट थी। यह फिल्म दोस्तों मुंबई की स्ट्रीट रेपर्स विवियन फडणवीस अरेरे नावेद शेख के जीवन पर आधारित थी, जिसके लिए इसे सर्वश्रेष्ठ एशियाई फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है Sachin Sachin Tendulkar ICC hall of fame में शामिल किए गए हैं। तो जो मास्टर ब्लास्टर क्रिकेट के भगवान के नाम से जाने जाते हैं, जिनका नाम सचिन तेंदुलकर है, उन्हें दोस्तों आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। इसके बारे में देखते हैं तो सचिन तेंदुलकर को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में जुलाई 2019 को शामिल किया गया है। सचिन को दोस्तों इसके साथ साथ अफ्रीका एलन डोनाल्ड और ऑस्ट्रेलिया की पूर्व महिला पेसर कैथरीन फिट्जपैट्रिक को भी शामिल किया गया है। दोस्तों बात करें सचिन इस सूची में स्थान पाने वाले छठे भारतीय हैं, तो इनसे पहले बिशन सिंह बेदी व सुनील गावस्कर 2009 में, कपिल देव को 2010 में, अनिल कुंबले को 2015 में, राहुल द्रविड़ को 2018 में इसमें शामिल किया गया था। तो छठे नंबर पर सचिन तेंदुलकर को इसमें शामिल किया गया है। अगली बात करें दोस्तों तो यह है संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2018, तो इसके बारे में देखते हैं।
तो यह है दोस्तों संगीत नाटक अकादमी ने 26 जून को गुवाहाटी में प्रख्यात तबला वादक जाकिर हुसैन, शास्त्रीय नृत्यांगना सोनल मानसिंह, नृत्यांगना जतिन गोस्वामी, अरेरी वैज्ञानिक और वैज्ञानिक के कल्याण सुंदरम पिल्ले को संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप अकादमी रत्न के लिए चुना गया है। तो ये दोस्तों हमने पुरस्कारों के बारे में चर्चा कर ली। अब बात करते हैं खेल प्रदर्शन में। तो स्पोर्ट्स प्रदर्शन में जो व्याख्या सहित हम चर्चा करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2019 है, इसके बारे में देखते हैं। तो एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2019 का आयोजन इंग्लैंड में किया गया था। इसका आयोजन दोस्तों 30 मई से 14 जुलाई 2019 तक किया गया। यह एक दिवसीय विश्व कप का कौन सा संस्करण था? बारहवां वर्ल्ड कप था। इस विश्व कप में कुल 10 टीमों ने दोस्तों भाग लिया था। विजेता जो टीम रही है उसका नाम है इंग्लैंड। तो इंग्लैंड में इसका आयोजन किया गया और इंग्लैंड इस टीम की विजेता रही और उपविजेता जो रही है वह न्यूजीलैंड टीम उपविजेता रही है। बात करें दोस्तों मैन ऑफ द सीरीज की, तो मैन ऑफ द सीरीज जो रहे हैं वह न्यूजीलैंड के केन विलियमसन रहे हैं और मैन ऑफ द फाइनल रहे हैं वह बेन स्टोक्स रहे हैं जो इंग्लैंड के प्लेयर हैं। अब बात करें दोस्तों विश्व कप के 2019 के जो मुख्य बिंदु हैं उनके बारे में हम चर्चा करें तो मुख्य बिंदु में सर्व जो टीम स्कोर रहा है वह दोस्तों तीन सौ सत्तानवे रन पर छह आउट रहा है। यह ऑस्ट्रेलिया द्वारा अफगानिस्तान के विरुद्ध बनाया गया था। न्यूनतम जो स्कोर वह 105 रन पाकिस्तान के द्वारा रहा है जो वेस्ट इंडीज के विरुद्ध बनाया गया। रनों के आधार पर सबसे बड़ी जो जीत रही है वह दोस्तों डेढ़ सौ रनों की जीत रही है इंग्लैंड द्वारा अफगानिस्तान के विरुद्ध रही है। बात करें दोस्तों विकेट के आधार पर सबसे बड़ी जीत रही है वह दस विकेट से जीत रही है न्यूजीलैंड द्वारा श्रीलंका के विरुद्ध रही है। टूर्नामेंट में दोस्तों सर्वाधिक रन बनाने वाले जो हैं उनका नाम है रोहित शर्मा है जो भारत के हैं। नौ मैचों में कुल 648 रन इन्होंने बनाए थे। टूर्नामेंट में दोस्तों सर्वाधिक जो विकेट लेने वाले हैं वह मिचेल स्टार्क हैं जो ऑस्ट्रेलिया के, जिन्होंने 27 विकेट लिए थे। अगली जानकारी है टूर्नामेंट में सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर एक सौ छियासठ रन जो डेविड वार्नर ने बनाया था जो ऑस्ट्रेलिया के हैं। वहीं दोस्तों बात करें सर्वाधिक शतक लगाने वाला जो खिलाड़ी है वह रोहित शर्मा है। रोहित शर्मा ने भारत में पांच शतक लगाए हैं जो एक ऐतिहासिक है। नेक्स्ट है सर्वाधिक अर्धशतक यानी फिफ्टी लगाने वाले जो खिलाड़ी हैं वह भी भारत से हैं, उनका नाम विराट कोहली है जिन्होंने पाँच पाँच अर्धशतक लगाए हैं। और इसके साथ में बेन स्टोक्स हैं जो इंग्लैंड के हैं, दोनों ने पाँच पाँच अर्धशतक ही लगाए हैं, पचास रन बनाए हैं। सर्वाधिक छक्के लगाने वाला खिलाड़ी है बाईस छक्के लगाए इयोन मॉर्गन ने जो इंग्लैंड के हैं। सर्वाधिक चौके लगाने वाला रोहित शर्मा है जिन्होंने सड़सठ चौके लगाए हैं। किसी भी एक पारी में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी प्रदर्शन रहा है वह दोस्तों शाहीन जो शाहिद अफरीदी पाकिस्तान के हैं उनका रहा है नौ पॉइंट एक ओवर में पैंतीस रन देकर छह विकेट और बांग्लादेश के विरुद्ध इन्होंने लिए थे। हैट्रिक प्राप्त करने वाले जो खिलाड़ी रहे हैं उनका नाम दोस्तों मोहम्मद शमी है जो भारत के हैं। इसके अलावा अफगानिस्तान के विरुद्ध इन्होंने लिया था। वहीं ट्रेंट बोल्ट न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध इन्होंने हैट्रिक मारी थी। तो सर्वाधिक मेडन ओवर फेंकने वाले खिलाड़ी हैं वह जसप्रीत बुमराह हैं, जिन्होंने भारत के नौ मेडन ओवर फेंके थे। अब बात करें दोस्तों विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2019 के बारे में। तो विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2019 है, इसका आयोजन दोस्तों कब किया गया? तो ये एक से चौदह जुलाई 2019 को इसका आयोजन किया गया। कहाँ पर किया गया? लंदन यूके में इसका आयोजन किया गया। किस श्रेणी का है दोस्तों ये? तो ये वर्ष की तीसरी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता थी। इसके विजेता कौन रहे हैं दोस्तों? तो इसके विजेता जो पुरुष में रहे हैं वह नोवाक जोकोविच रहे हैं, जो सर्बिया के हैं, जिन्हें आप देख सकते हैं। महिला में दोस्तों सिमोना हालेप रही हैं, जो रोमानिया की हैं। फोटो में आप इसको सिमोना हालेप को देख सकते हैं। इंडोनेशिया ओपन 2019 के बारे में चर्चा करते हैं। तो इंडोनेशिया ओपन में दोस्तों जकार्ता इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया। इसका आयोजन जो तिथि थी वह 16 से 21 जुलाई 2019 को इसका आयोजन किया गया। विजेता जो रहे हैं वह अकाने यामागुची जो जापान के हैं वह इसके विजेता रहे हैं। इसके साथ में जो उपविजेता रही हैं उनका नाम दोस्तों पीवी सिंधु है, जो भारत की पीवी सिंधु हैं वह उपविजेता रही हैं। अब बात करें दोस्तों हिमा दास ने जुलाई 2019 में 400 व 200 मीटर की स्पर्धाओं में पाँच स्वर्ण पदक जीते हैं। पाँच नहीं दोस्तों ये अपडेट नहीं हो पाया शायद, इसमें टोटल छह स्वर्ण पदक हिमा दास ने जीते हैं। तो इनके बारे में चर्चा करते हैं। तो ढिंग एक्सप्रेस के नाम से, ढिंग उनका गांव का नाम है, तो ढिंग एक्सप्रेस के नाम से प्रसिद्ध हिमा दास ने जुलाई 2019 में 400 व 200 मीटर की स्पर्धाओं में कुल छह गोल्ड मेडल जीते हैं। पहला 2 जुलाई को दोस्तों पोलैंड में 200 मीटर में, दूसरा 7 जुलाई को 200 मीटर में, वहीं तीसरा 13 जुलाई को चेक गणराज्य में 200 मीटर में, चौथा 17 जुलाई को चेक गणराज्य में 200 मीटर में, फिर पांचवा दोस्तों उन्नीस तारीख को और छठा जो 23 तारीख को इन्होंने जीता है। नेक्स्ट बात करें राष्ट्रमंडल टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2019 के बारे में। दोस्तों इसका जो कौन सा संस्करण आयोजन किया गया था? तो ये इक्कीसवां संस्करण था। आयोजन की जो डेट थी वह 17 से 22 जुलाई 2019 थी। स्थल कहाँ पर आयोजन किया गया? तो इसका आयोजन दोस्तों जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम कटक उड़ीसा में इसका आयोजन किया गया। पुरुष टीम जो विजेता रही है वह भारत रही है, उप विजेता इंग्लैंड रही है और महिला टीम में भी दोस्तों सेम रहा है, भारत और इंग्लैंड विजेता उप विजेता क्रमशः रहे हैं। अब दोस्तों बात करें महिला फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2019 के बारे में। तो इसका दोस्तों कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया था? आठवें संस्करण का किया गया था। आयोजन की तिथि 7 जून से लेकर 7 जुलाई 2019 थी। कहाँ पर क्या किया गया था? तो ये पहली बार दोस्तों फ्रांस में इसका आयोजन किया गया था। विजेता जो टीम रही है वह अमेरिका और टीम उपविजेता रही है उसका नाम नीदरलैंड है। नीदरलैंड टीम इसमें उपविजेता रही है। तो ये दोस्तों हमने खेल प्रदर्शन में चर्चा की। अब बात करते हैं कुछ विशेष नियुक्तियों के बारे में। तो व्याख्या सहित नियुक्तियों के बारे में चर्चा करते हैं। तो नियुक्तियों की बात करें तो दोस्तों लोक लेखा समिति के जो चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं वह किसे नियुक्त किया गया है? तो वह दोस्तों जो कांग्रेस के नेता हैं अधीर रंजन चौधरी, जिन्हें नियुक्त किया गया है।
इसकी नियुक्ति दोस्तों किसने की है इसके बारे में देखते हैं। तो संसद की सबसे अहम मानी जाने वाली वालली लोक लेखा समिति को पुनर्गठित कर इसका अध्यक्ष कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी को बनाया गया है। दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने पीएसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इस समिति को कार्यकाल है चौबीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस से बीस अप्रैल 2020 तक रहेगा। बात करें दोस्तों लोक लेखा समिति में लोकसभा में पंद्रह और राज्यसभा के सात सदस्य इसमें शामिल होते हैं। अगली जानकारी जो देखते हैं वह अजय कुमार भल्ला देश के नए गृह सचिव नियुक्त किए गए हैं। तो अजय कुमार भल्ला हैं, इनको दोस्तों देश का जो नया गृह सचिव है वह नियुक्त किया गया है। जुलाई दो हज़ार उन्नीस में इसकी नियुक्ति किया गया है। वे दोस्तों राजीव गौबा का स्थान लेंगे जो अगस्त 2019 में सेवानिवृत्ति हो रहे हैं। दोस्तों केंद्रीय गृह सचिव के पद भल्ला का कार्यकाल है वह 2021 तक रहेगा। अगली जानकारी देखते हैं, यह विभिन्न राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति व स्थानांतरण। तो विभिन्न राज्यों के जो राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं तो उनके बारे में हम आपको बता दें। तो वह बात करें दोस्तों तो मध्य प्रदेश में चेंज किया गया है। तो मध्य प्रदेश में पूर्व राज्यपाल आनंदीबेन पटेल थी, अभी जो नए राज्यपाल वो लालजी टंडन हो गए, जिनका स्थानांतरण करके उन्हें उत्तर प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया है। किसको? आनंदीबेन पटेल को। तो राम नाईक हैं जो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं, उनका कार्यकाल समाप्त हो गया था, तो वहां के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को बनाया गया है। पश्चिम बंगाल का जो केशरीनाथ त्रिपाठी थे, जिनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद में वर्तमान जो राज्यपाल हैं वह जगदीप धनखड़ को बनाया गया है, जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील भी हैं। और बिहार की बात करें तो दोस्तों लालजी टंडन का इसका ट्रांसफर कर दिया गया है, इनको मध्य प्रदेश का बना दिया गया है। वहीं बिहार का जो है फागू चौहान को राज्यपाल बनाया गया है। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड का दोस्तों आर एन रवि को बनाया गया है। त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा में रमेश बैंस को दोस्तों नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वहीं छत्तीसगढ़ में अनुसुईया उइके को नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। बात करें दोस्तों आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश में विश्वभूषण हरिचंदन को इसका नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। गुजरात का दोस्तों बात करें तो गुजरात में आचार्य देवव्रत को और हिमाचल प्रदेश में कालराज मिश्र को जो नया राज्यपाल है वह नियुक्ति किया गया है। अब बात करें दोस्तों कुछ ऑपरेशन और कुछ अभियान जो सेना के द्वारा चलाए गए हैं या सरकार के द्वारा चलाए गए हैं उनके बारे में हम व्याख्या सहित हम चर्चा करते हैं। तो जल शक्ति जो अभियान चलाया गया है इसके बारे में देखते हैं। तो जल शक्ति अभियान दोस्तों केंद्रीय जल शक्ति मंत्री जो गजेंद्र सिंह शेखावत है, जल शक्ति जो मंत्रालय उसका गठन इसी बार दो हज़ार उन्नीस में किया गया है। उसके जो मंत्री बनाए गए राजस्थान के जोधपुर से सांसद हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, जिन्हें एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस को जल संरक्षण अभियान की शुरुआत की। दोस्तों दो चरणों में यह अभियान चलेगा। पहला एक जुलाई से पंद्रह सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक यह अभियान चलेगा। दूसरा चरण जो होगा वह एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से तीस नवंबर 2019 तक इसको चलाने की योजना बनाई गई है। दोस्तों बात करें जल शक्ति अभियान की थीम क्या रहेगी, तो इसकी थीम संचय जल बेहतर कल इसकी थीम निर्धारित की गई है। अब बात करें दोस्तों गरुड़ सिक्स के बारे में, तो ये जो अभियान है गरुड़ सिक्स है, ये भारत और फ्रांस की सेनाओं के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रांस में एक से बारह जुलाई तक संपन्न हुआ है। तो कहाँ पर इसका आयोजन किया गया? ये फ्रांस में इसका आयोजन किया गया। दोस्तों फ्रांस व भारत के मध्य इंडो पैसिफिक सहयोग के अंतर्गत यह गरुड़ का छठा संस्करण है। वहीं पांचवां संस्करण जो है वह जून 2014 में जोधपुर में आयोजित किया गया था। अब बात करें दोस्तों अगली जानकारी के बारे में, तो कंप्लीट जानकारी हमने आपको इस वीडियो में बता दी है। तो प्रतियोगिता दर्पण का जो जितना सार था तो वह संपूर्ण हमने आपको बता दिया। दोस्तों वीडियो लंबा जरूर हो गया, लेकिन आपको उसको इसको पूरा देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें, या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।